हाई नमस्कार साथियों मैं हर्बिर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल स्टेडी 24 ओफिसियल में अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीजी जैनुविन मिलेंगी और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो यह चैनल आपके लिए काफी important रहने वाला है तो morning news में मैं आपको DSSB से जुड़ी काफी important खबरे बताने वाला हूँ तो साथियों वीडियो स्टार्टिंग से ending तक देखते रही हैं तो कल 12 फरवरी 2019 को जिन साथियों का MCD PRT में cutoff में नंबर आ आ रही थी, EDOGR की problem आ रही थी, वो submit नहीं आ पा रहे थे, तो वो candidates DSSB office के बाहर गए थे, इखटे हुए थे, तो वहां से जो update आई है मैं आपको एक बार बता देता हूँ, तो साथियों update क्या है, वो साथ ही गए थे क्योंकि उनको EDOGR में problem हो रही थी, EDOGR submit नहीं हो रहे तो जो वहां से update मुझे मिली है, वो मैं आपको बता देता हूँ, तो DSSB की तरफ से जो जवाब आया है, EDOGR के बारे में जवाब आया है, क्योंकि candidates का question था कि EDOGR जो submit नहीं हो रहे है, तो DSSB की तरफ से जवाब आया है, कि EDOGR है जो site normal चल रही है, अभी EDOGR जो submit करने की last date है, वो extend होने का अभी कोई matter नहीं है, अभी हम last date extend नहीं कर सकते, हमारी तरफ से जो site है बिलकुल अच्छी चल रहे है, इसके बाद दूसरा question था candidates का, कि sir, जो हमारा documents है, जो हमारे documents है, अगर उनमें कोई problem हो जाती है, तो क्या होगा, क्या हम reject कर दी जाएंगे, तो उसका ज आपकी जो mistake हुई है, उन्हें सही कर सकते हैं, इसके बाद कुछ candidates के question थे वहापे, कि हमारा जो CTAT है, वो JBT final year, third semester या fourth semester appearing में था, तो क्या हमारा ये valid होगा या नहीं होगा, तो उन्होंने अभी जो update दिया ये है, कि इसके बारे में जल्दी notice डाल दिया जाएगा, और अभ भी आप किसी अफवापर ध्यान ना दें, तो सातियों ये update थी, और ये चीजे मुझे सोर्सिस से पता चली है, जैसा कि कल वहापे candidates गए थे, तो ये update मुझे वहाँ से मिली है, ये मैंने आपको बता दिये, तो सातियों ये थी update, good bye, take care, thank you, जैहिन, one day, मात्रम.